देश में भारी बारिश और बाढ़ से कई जगहों पर तबाही और बर्बादी का मंजर लगातार नजर आ रहा है। Uttarakhand के पिथौरागढ़ की अगर बात करें तो यहाँ बादल फटने और पहाड़ खिसकने की वजह से तबाही का मंजर साफ तौर पर दिखाई दिया। सबसे ज्यादा बुरा हाल बिहार में है, जहां 10 जिले बुरी तरह से बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। मुज़्ज़फरपुर में गांव के गांव बाढ़ में डूबे दिखाई दिए। मोतिहारी में कई लोग बाढ़ के पानी में फंस गए। सीतामढ़ी में बाढ़ में फंसे लोगों को निकालकर राहत शिविरों तक पहुंचाया गया। उधर राजस्थान के चुरू में हुई भारी बारिश की वजह से कई इलाकों में कमर तक पानी भर गया। ये अलग अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से Uttarakhand में बारिश की वजह से नदियां उफान पर हैं और किस तरीके से पहाड़ खिसकने की तस्वीरें भी सामने आ रही हैं। तो वहीं कुछ और जगहों की तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, बिहार के दरभंगा की भी, जहां बिहार के कुछ और जिलों की तस्वीरें भी आपके सामने। Uttarakhand के पिथौरागढ़ की अगर बात की जाए तो बादल फटने से और पहाड़ खिसकने से यहां मलबे की वजह से भारी नुकसान हुआ है, भारी तबाही हुई है। और हालात यह है कि 15 से ज्यादा गांवों का संपर्क आसपास के इलाकों से पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। हरकोट इलाके में हर तरफ बर्बादी का मंजर नजर आ रहा है। सड़कें पानी और मलबे में पूरी तरीके से बह चुकी हैं। रास्तों पर बने पुल टूट चुके हैं, जिसकी वजह से वहां रहने वाले लोगों की परेशानी भी बढ़ गई है। और हालात ये कि वहां बीमार लोगों को अस्पताल पहुंचाने के लिए पीठ पर लादकर कई किलोमीटर लंबर, लंबा सफर तय करना पड़ा, जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं।
इस वक्त हम मौजूद हैं पिथौरागढ़ के हरकोट गांव के पास और कैसी तस्वीरें हैं यहाँ, गांव की कनेक्टिविटी खत्म हो गई है, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। और यहाँ आप देखिए कि जो पार करने का रास्ता है वो ही पूरा टूटा हुआ है और ऐसे में एक शख्स जो है वो किसी को अपनी पीठ पर लेकर इस रास्ते को पार कर रहे हैं। कहीं कोई सड़क नहीं है, कोई रास्ता नहीं बना हुआ है। ऐसे में बेहद जोखिम उठाकर ये आप देख रहे हैं कि किस तरीके से कैसे रास्ते से लेकर आ रहे हैं। और यहाँ रास्ता पार करने के लिए ये लकड़ी का, लकड़ी और पेड़ से बना हुआ एक पुल नजर आ रहा है, बेहद खतरनाक है। एक ऐसे व्यक्ति को कंधे पर बिठाकर ला रहे हैं। कोई यहाँ लगातार बारिश भी हो रही है, रास्ते में फिसलन भी है और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से जो लोग यहाँ के आसपास के गांव में रहते हैं उनके लिए रास्ता बेहद दुर्गम है। आ, यहाँ बात करने की कोशिश इनसे करते हैं। भैया कहाँ से आ रहे हैं आप?
मैं हरकोट से आ रहा हूँ।
हरकोट से। आप, आप इनको जरा बैठा दीजिए, हम आपसे बात करते हैं। कितना, कितना दूर है हरकोट तकरीबन?
पाँच किलोमीटर है।
पाँच किलोमीटर से ऐसे ही आ रहे हैं आप?
हाँ, ऐसे आ रहे हैं।
हाँ, ये आपके रिश्तेदार हैं या?
नहीं, मैं गांव का प्रधान प्रतिनिधि हुआ, इसलिए मैं आ रहा था।
अच्छा, हाँ, हाँ,
तो रास्ते में ही मिले मुझे, तो चल नहीं पा रहे थे, काफ़ी बीमार हैं, तो मैं इनको लेके आ रहा था, तो इनका हेल्प हो गया इतना।
हाँ, अच्छा, जरा आप इनकी मदद कर दीजिए, इनको एक मिनट बिठा दीजिए तो बात कर पाएंगे हम।
तो ये सड़क यहाँ कब से कब से टूटी हुई है?
ये सड़क विगत एक साल में मात्र एक महीने के लिए खुला, जो अभी भी कार्य चल रहा है, लेकिन इनका ना मशीन है यहाँ ना कोई लेबर है, ऐसी है।
हाँ।
पिछले बार जो है कि एक महीने पहले यहाँ पे एक देव सिंह करके एक आदमी था जो नदी के बहाव में आके बह गया था और उसकी मृत्यु होगी नीचे।
हाँ। हाँ। हाँ।
काफ़ी प्रयास के बाद दूसरे दिन मिल पाया वो लाश हमें।
अच्छा, तो ये बताइए यहाँ से कितनी दूर जाना है आपको?
हमें ये मुनस्यारी जाना है, तकरीबन हरकोट से पाँच किलोमीटर है और मैं मालोपाती से आ रहा हूँ, तकरीबन दो तीन किलोमीटर वहाँ से और पड़ता है, आठ किलोमीटर समथिंग हमारा है।
हाँ।
और ये देखिए बिहार की मुजफ्फरपुर की तस्वीर भी आपके सामने। बागमती नदी, जी हां, बागमती नदी लगातार उफान पर है और इसकी वजह से बाढ़ के हालात बने हुए हैं। गांव के गांव टापुओं में तब्दील हो चुके हैं। जहां तक भी नजर जा रही है सिर्फ पानी और सिर्फ पानी दिखाई दे रहा है। रमौली इलाके की अगर बात करें तो पूरा इलाका यहां पानी में डूब चुका है। मकानों में पानी भरने की वजह से लोगों की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं और लोग कमर के ऊपर तक भरे पानी में डूबकर चलने को मजबूर हैं। खेतों में पानी भरने से फसलों को भी भारी नुकसान हुआ है। पानी भरने की वजह से आसपास के जो इलाके हैं उनका संपर्क टूट चुका है। हालात ये हैं कि लोगों के सामने अब खाने पीने की बड़ी परेशानी खड़ी हो गई है। दो तस्वीरें आपके सामने मुजफ्फरपुर के हालात बताती हुई।
मुजफ्फरपुर में बागमती नदी ने कहर बरपाना शुरू कर दी है और रमौली इलाके में ज़्यादातर घरों में कमर से ज़्यादा पानी चला गया है, तो वहीं मुख्य सड़क पर तीन से चार फीट तक पानी बह रहा है, जिसके चलते कई गांव मुख्य सड़क से कट गए हैं, मुख्य शहर से कट गए हैं। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं, रमौली गांव में पुल निर्माण का काम चल रहा था, लेकिन पानी आने के बाद यह काम बंद हो गया है और जो दूसरे इलाके के लोग हैं वो शहर तक नहीं जा सकते, मुख्य सड़क तक नहीं जा सकते। ऐसे आलम में गांव के लोगों ने एक चचरी पुल बनाया है और जान जोखिम में डालकर लोग पानी पार कर सड़कों तक पहुंच रहे हैं। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं और ऐसा लग रहा है जैसे नदी ने धार ही बदल दी हो। तेज़ रफ्तार में पानी निकल रहा है और इस इलाके में चारों तरफ पानी ही पानी है। जहां तक आप जाएंगे कहीं चार फीट तो कहीं छः फीट तक पानी है। ऐसे में इस इलाके के लोगों को बाहर निकलने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं कई ऐसे गांव हैं जो पूरी तरह से शहर से कट गए हैं, वहां के लोग कैसे बाहर निकलेंगे ये सबसे बड़ी समस्या है। और ऐसे में जो इस इलाके में फंसे हुए लोग हैं वो किस हालात में रहते होंगे यह महज अंदाज़ा लगाया जा सकता है। यह मुख्य सड़क है जो मुजफ्फरपुर से पूसा तक जाती है। ऐसे में पूरी तरह से यह रास्ता ठप हो गया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर इस इलाके के लोग किस हालात में रहते हैं।
इस इलाके का लोग बहुत बुरी तरह से ग्रसित है, समझे। जाने आने का बहुत आठ किलोमीटर दूरी से घूम के जाना पड़ता है, समझे। और पुल का हाल देखिए रहे हैं, जितना रोड है उस पर पानी छलांग मार रहा है। पुल नीचे करा रहा है बनेगा, महज वो पुल थम नहीं पाएगा। दो फीट हाइट नहीं कर पाएँगे लोग तो ठेकेदार, तो ये पुल सही नहीं बन पाएगा।
कम से कम दो फीट हाइट इनका चाहिए।
सवाल यह है कि आखिर पानी जिस तरह से निकल रहा है, आगे के जो गांव के लोग हैं वो किस तरह से बाहर निकलेंगे?
वो तो सब फंसे हुए हैं, निकलेंगे कैसे? सब आपस में फंसे हुए हैं सर, घूम घूम के दस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर आगे गांव पड़ता है, सब उधर से घूम करके आ रहा है, नाव के सहारे आ रहा है। कहीं नाव लगाए अपने अपने आपस में नाव रखे हुए हैं, नाव के सहारे निकल रहे हैं।
बिहार में सैलाब का सितम शुरू हो गया है। ऐसे में लोगों के लिए अब सड़क ही सहारा है और एक तरफ तेज रफ्तार से गुजरती गाड़ियां तो दूसरी तरफ बाढ़ से परेशान लोग ऊपर आकर शरण लिए हुए हैं। यह एन एच संतावन है, मुजफ्फरपुर का बरुआरी इलाका, जहां पर चारों तरफ पानी चला गया है। ऐसे आलम में लोग हाईवे पर आकर शरण लिए हुए हैं, लेकिन सामने तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं तेज रफ्तार में गाड़ियां निकल रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ लोग किसी तरह से अपनी ज़िंदगी यहां पर गुजर बसर कर रहे हैं और वक्त काट रहे हैं कि शायद इलाके में पानी कम हो जाए और लोग अपने घर को वापस चले जाएं। लेकिन जो लोग अपना गांव छोड़कर इस सड़क पर पहुंचे हैं उनके लिए न तो रहने के लिए कोई ठिकाना है और न खाने के लिए कोई सामान। ऐसे में यहाँ पर रहने वाले लोग किस हालात में रहते होंगे, महज अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं एनएच के एक तरफ से दूसरी तरफ चारों तरफ जो है वो लोग यहाँ पर प्लास्टिक डालकर किसी तरह से अपना घर बनाए हुए हैं और यहीं पर शरण लिए हुए हैं।
बिहार के मुजफ्फरपुर में लगातार जारी भारी बारिश की वजह से बाढ़ आ गई है और मुजफ्फरपुर के जो कई इलाके हैं वो बाढ़ के पानी में डूबे हैं। हजारों लोग कई दिनों से पानी में घिरे हुए हैं। लोगों को खाने पीने के सामान की किल्लत भी शुरू हो गई है। दर्जनों गांव ऐसे हैं जिनका शहर से संपर्क टूट चुका है, लेकिन प्रशासन अभी तक सर्वे का काम नहीं कर पाया और लोग बुरी तरीके से परेशान हैं।
बागमती नदी के बाढ़ का पानी मुजफ्फरपुर के गायघाट इलाके में अब तबाही मचाना शुरू किया है। गायघाट का जो छह पंचायत है वो बुरी तरह बाढ़ से प्रभावित है। हालांकि लोग बताते हैं कि कई दूसरे पंचायतों में भी जो बागमती के बाढ़ का पानी है वो जा रहा है। मैं अभी बरवाड़ी पंचायत में हूँ और आप देखिए ये सड़क है, पक्की सड़क है, लेकिन जो आबादी बसी हुई है, पूरी तरह घरों में पानी जा रहा है और जो जलस्तर है उसमें लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। तो जाहिर है जो इलाके के लोग हैं उनकी समस्या भी अब बढ़ती ही जा रही है और अब जितने बाढ़ पीड़ित हैं उनकी निगाहें प्रशासन की ओर टिकी है कि कैसे उन्हें तत्काल राहत मुहैया कराया जाए। क्या आप लोग कर रहे हैं, कुछ सूची बना रहे हैं?
हमारे छः पंचायत से डीएम साहब का कल आदेश हुआ है कि सूची जमा कीजिए, पैसा तुरंत ट्रांसफ़र होगा, लेकिन फूड पैकेट अभी अवेलेबल नहीं है जो कि तैयार किया जा रहा है। फूड पैकेट आने के बाद बंटवारा किया जाएगा। पोलोथीन कुछ बटा है।
पूरे घरों में पानी है।
हाँ, पूरे घरों में पानी है। यहाँ छः पंचायत पूर्ण रूप से प्रभावित है।
बिहार के कटिहार में कई लोग बच्चों को टॉफी चॉकलेट का लालच देकर उनसे गैस सिलेंडर को नदी के इस पार से उस पार भिजवाते हैं। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कटिहार की भासना नदी की, जहां बच्चे जान जोखिम में डालकर तैरते हुए सिलेंडर इस पार से उस पार ले जाते हैं। नाव से नदी पार करने के बीस रुपए लगते हैं, लेकिन कुछ लोग बच्चों को चॉकलेट का लालच देकर गैस सिलेंडर को इधर से उधर भेज देते हैं। तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए किस तरीके से जान जोखिम में डालकर ये बच्चे सिलेंडर लेकर इस पार से उस पार जाते हुए दिखाई दिए। और बताया जा रहा है कि इनको बाकायदा लालच दिया जाता है, इनको चॉकलेट दी जाती है और इनसे कहा जाता है कि ये इस सिलेंडर को इस पार से उस पार पहुंचा दें। बिहार के पूर्वी चंपारण की तस्वीर चलिए अब आपको दिखाते हैं। बाढ़ से यहां पर भी भारी तबाही हुई है और तस्वीरें आप देख रहे हैं, हालात इस कदर बदतर हैं यहां पर कि हर तरफ सिर्फ पानी ही पानी। हालात का अंदाजा लगाने के लिए जिलाधिकारी कपिल अशोक ने इलाके का हवाई दौरा किया और इसमें पूरा इलाका एक टापू बना हुआ दिखाई दिया। सड़कों का नामो निशान गायब था, हर तरफ पानी ही पानी है। ऐसा लगा मानो यहां नदी के बीच में कुछ मकान बना दिए गए हों। ये देखिए तस्वीरें भी आप देख सकते हैं किस तरीके से पूरे इलाके की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां जिलाधिकारी की तरफ से हवाई सर्वे किया गया और इस हवाई सर्वे में जो तस्वीरें सामने आई हैं वो साफ तौर पर बता रही है कि बाढ़ की वजह से किस तरीके के हालात हैं, इलाके टापुओं में तब्दील हो चुके हैं। बाढ़ से बिहार बेहाल है और इस बीच बिहार के मोतिहारी में पानी में डूब रहे एक आदमी की राहत बचाव दल के लोगों ने जान बचा ली। मोतिहारी में नेपाल से छोड़े जा रहे पानी और वहां लगातार हो रही बारिश के बाद गंडक नदी पर बना एक बांध टूट गया और इसके बाद उसका जो पानी था वो कई इलाकों में जा घुसा। इस बीच पानी के तेज बहाव में एक आदमी फंस गया था जो पानी के साथ काफी दूर तक बहता चला गया। हालांकि उसके बाद वो किसी तरह एक पेड़ को पकड़कर अपनी जान बचाने की कोशिश करता दिखा, लेकिन उसकी जान में जान उस वक्त आई जब राहत बचाव दल के लोग उसे बचाने के लिए वहां पहुंचे। नाव में सवार बचाव दल के लोग किसी तरह उसके करीब पहुंचे और रस्सी के सहारे उसे खींचकर नाव में बैठा लिया गया। पानी के तेज बहाव की वजह से उन्हें इस काम में काफी परेशानी भी पेश आई, पर वो उसकी जान बचाने में कामयाब रहे। ये देखिए तस्वीर, एक पेड़ पकड़कर ये शख्स वहां पर डटा रहा। हालांकि उसकी धड़कनें तेज थी कि शायद वो बच पाएगा कि नहीं, क्योंकि पानी का बहाव बहुत तेज था। लेकिन उस वक्त उसकी जान में जान आई जब उसने राहत बचाव के दल के लोगों को देखा और उसके बाद लोग उसके पास पहुँचे, रस्सी के जरिए उसको बचा लिया गया। और चलिए कुछ इसी की तरह की तस्वीर गोपालगंज में भी दिखाई दी। बिहार के गोपालगंज में सारण नदी पर बना जो तटबंध है वो टूट गया है और इसकी वजह से छपरा में कई गांव बाढ़ के पानी में डूब गए। हालात ये कि मुश्किल में फंसे लोगों को अपने घर छोड़कर सुरक्षित जगहों पर जाने को मजबूर होना पड़ा। कुछ गांव में लोग अपने मकानों की छत पर ही रहने को मजबूर दिखे तो कई मकान पूरी तरह पानी में डूबे नजर आए। जहां तक नजर गई वहां सिर्फ और सिर्फ पानी दिखा। खेत, मकान, रास्ते सब पानी में डूबे नजर आए। तो ये तस्वीरें आपके सामने, क्योंकि चारों तरफ पानी ही पानी और ऐसे में आ, मकानों तक भी जो पानी है वो जा पहुंचा है। हालात ये हो गए हैं कि मकानों में घुसे पानी के बीच लोगों का अब वहां पर रहना बेहद मुश्किल हो गया है। कुछ लोग सुरक्षित जगहों पर भी जाते दिखाई दिए तो कुछ लोग अपने घरों की छतों पर चढ़कर पानी के उतरने का इंतजार कर रहे हैं। तटबंध टूटने की वजह से दरअसल छपरा में ये इस तरीके के हालात बने हैं और कई गांव ऐसे हैं जो इस वक्त बाढ़ से घिरे हुए हैं। बाढ़ से बेहाल बिहार की सीतामढ़ी की तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं हम। कई गांव पूरी तरीके से पानी में डूबते हुए नजर आए। हालात ये कि लोग कई दिनों से अपने मकानों में फंसे हुए थे और उसके बाद खाने पीने की परेशानी भी उनके सामने खड़ी हो गई थी और इस बीच बाढ़ में फंसे लोगों को निकालकर उन्हें सुरक्षित जगहों पर पहुंचाने का काम फिर तेज किया गया। एसडीआरएफ की टीम ने इलाके के विधायक अमित कुमार के साथ मिलकर बाढ़ में जो लोग फंसे थे उनको निकालने का काम शुरू किया। इस दौरान कई लोग अपने मकानों की छत पर कई दिनों से फंसे हुए थे और इन्हें निकालकर राहत शिविरों तक पहुंचाया गया। तो कई गांव टापुओं में तब्दील हो चुके हैं। बिहार के 10 जिले, जिनमें से एक जिला ये भी है जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, सीतामढ़ी, जहां पर लोग कई दिनों से अपने घर की छतों पर फंसे हुए थे और ऐसे में राहत बचाव दल की जो टीम थी, एसडीआरएफ की जो टीम थी, वो मौके पर पहुंची और लोगों को नाव के जरिए सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया, राहत शिविरों तक उनको पहुंचाया गया, क्योंकि कई दिनों के कई दिनों से फंसे होने की वजह से खाने पीने का संकट भी इनके सामने खड़ा हो गया था। सीतामढ़ी में कई गांव पूरी तरीके से पानी में डूबे हुए नजर आए। एक और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। हालात इतने ज्यादा बिगड़ गए कि नदी और सड़क में फर्क करना बेहद मुश्किल और जिधर भी नजर गई पानी ही पानी दिखाई दिया। हालात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जिन सड़कों पर कल तक गाड़ियां गुजर रही थी वहां अब नाव चलती दिखाई दे रही हैं। हर तरफ पानी भरने से लोग काफी परेशान हैं, उनकी मुश्किलें बढ़ गई हैं। कई लोग अपने मकानों में फंसे हुए दिखाई दिए। हालांकि इस बीच नाव भी चलती देखी गई। तो ये देखिए किस तरीके से लोगों के घर पूरी तरीके से पानी से घिरे हुए नजर आए और घुटनों से ऊपर तक पानी है, लोगों के घरों तक पानी जा पहुंचा है। और ऐसे में सोचिए अगर वो वहां पर रुकते हैं तो उनके लिए भी जोखिम भरा है। ऐसे में अब कोशिश यही कि किसी भी तरीके से वो सुरक्षित जगहों तक पहुँच जाएँ। चलिए कुछ और तस्वीरें बिहार से ही। दरभंगा जिले की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। सबसे ज्यादा कहर बरपा रही है बागमती नदी। बागमती नदी ने अपना विनाशकारी रूप ले लिया है। नदी के उफान पर आने से उसका पानी तटबंध को तोड़ते हुए आसपास के कई गांव में जा घुसा। इसकी वजह से वहाँ भयंकर बाढ़ आ गई। लोगों के घर, खेत, मकान, स्कूल सब कुछ सैलाब में समा गए। एक तरफ बस पानी और उससे होने वाली बर्बादी की तस्वीरें नजर आई, तो वहाँ बिजली का घर भी पानी में डूबा दिखाई दिया और इसकी वजह से इलाके की जो बिजली सप्लाई थी वो भी ठप हो गई। इसके बाद कुछ लोग अपने बचे खुचे सामान के साथ जान जोखिम में डालकर गर्दन तक भरे पानी के बीच से होते हुए सुरक्षित ठिकानों पर जाते दिखे। जिनके पास नाव थी वो उसमें बैठकर अपनी जान बचाते नजर आए। बाढ़ प्रभावित लोग पानी में डूबे अपने घर, बाढ़, सामान सब कुछ छोड़कर सड़क किनारे रहने को मजबूर दिखे। प्लास्टिक लगाकर किसी तरह अपने जानवरों के साथ गुजर बसर करने को कुछ लोग बेबस नजर आए। अपनी जान बचाकर सड़क किनारे पहुँचे लोगों के सामने अब खाने पीने की समस्या खड़ी हो गई है। बिहार के दरभंगा में बागमती नदी के उफान पर होने की वजह से कई गाँव तो ऐसे हैं जहाँ बाढ़ के पानी में पूरी तरीके से डूब चुके हैं और हर तरफ वहाँ पानी ही पानी है। जैसे कि तस्वीरें भी आप देख रहे हैं, खेत, मकान सब कुछ पानी में डूब गए। हालात ये कि लोगों को कहीं भी आने जाने के लिए अब सिर्फ नाव का सहारा है। एक पुलिस थाना भी बाढ़ के पानी में डूबा नजर आया। थाने के अंदर घुटनों तक पानी भर गया और इससे पुलिसकर्मियों की भी मुश्किल बढ़ गई। जहाँ एक तरफ गांव के गांव पानी में डूबे नजर आए, तो ये थाने की तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं। एक पुलिस थाना भी बाढ़ से अछूता दिखाई नहीं दिया, वहाँ पर भी पानी भर गया। और ये चारों तरफ की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से सिर्फ और सिर्फ पानी दिखाई दे रहा है। अब लोग यहाँ से निकलकर सड़कों पर जा पहुँचे हैं और वहाँ रह, गुजर बसर कर रहे हैं। लेकिन इस सब के बीच पुलिस वालों की देखिए किस तरीके से मुश्किलें बढ़ गई, क्योंकि थाने में उनको बैठना भी है और ऐसे में बाढ़ के पानी ने उनकी मुश्किल बढ़ा दी है। घुटनों तक थाने में पानी भरा हुआ है और इस पानी के बीच ही ड्यूटी करने को मजबूर हैं ये पुलिसकर्मी। और चलिए बिहार के मधुबनी की तस्वीर भी आपको दिखाते हैं, क्योंकि बिहार में लगातार जो बाढ़ है, जो बारिश है, वो कहर बरपा रही है। ये देखिए किस तरीके की तस्वीर मधुबनी में कमला नदी के उफान पर होने की वजह से रही गाँव में एक पुलिया पानी के तेज बहाव में बह गई। पुलिया बहने की वजह से वहाँ रहने वाले लोगों की परेशानी बढ़ गई, क्योंकि सिर्फ यही एक रास्ता था जिसके जरिए लोग गाँव से बाहर आया जाया करते थे। अब पुलिया बह गई है तो इसकी वजह से इलाके के लोगों का संपर्क पूरी तरह से कट चुका है। नदी का पानी भी काफी तेज बहाव से बहता नजर आया। परेशान लोगों ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई। तो पुलिया बह गई है। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से यहाँ हालात बने हैं।
दरअसल यहाँ पर जो नदी है उसके उफान पर होने की वजह से आपको बता दें कमला नदी उफान पर है और मधुबनी में रही गांव में एक पुलिया बह गई। तेज बहाव की वजह से दरअसल इस पुलिया के बहने से लोगों के लिए मुश्किल खड़ी हो गई। ये बहाव का अंदाजा आप लगा सकते हैं। देखिए कितनी स्पीड से ये पानी बह रहा है, क्योंकि पुलिया टूट गई है और यही एकमात्र रास्ता था यहाँ के लोगों के लिए जो इस पार से उस पार जाने के लिए उनके पास विकल्प था। लेकिन अब इस पुलिया के टूट जाने की वजह से लोगों के लिए मुश्किल खड़ी हो गई है। पुलिया बहने की वजह से इलाके के जो लोग हैं आ, उनका पूरा संपर्क टूट चुका है दूसरे इलाकों से और पानी का बहाव बेहद तेज है। ऐसे में लोगों को अब मदद की दरकार है। चलिए बिहार की कई तस्वीरों को दिखाने के बाद अब राजस्थान की तस्वीर आपके सामने। राजस्थान की चुरू की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। भारी बारिश की वजह से कई इलाकों में पानी भर गया। भारी बारिश की वजह से सड़कें पानी से लबालब भर गई। हालात इतने बिगड़ गए कि नदी और सड़क में फर्क करना हर किसी के लिए मुश्किल है। जहां भी नजर जा रही है आप देखिए सिर्फ और सिर्फ पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। इस दौरान कई लोग कमर के ऊपर तक भरे पानी में डूबकर चलने को मजबूर भी दिखाई दिए। सड़कों के किनारे बनी जो दुकानें हैं वहां भी पानी भर गया। दुकानदारों की भी बढ़ गई परेशानी। हर तरफ पानी भरने से वहां रहने वाले लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। तो ये रिहायशी इलाकों की तस्वीरें आपके सामने। और आइए राजस्थान के बाद अब गोवा आपको लिए चलते हैं, जहां पर 19 जुलाई को समंदर में डूबे लड़के का शव ढूंढने के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया गया और इसके लिए नौसेना की मदद ली गई। नौसेना ने एक सर्च ऑपरेशन चलाया और दो हेलीकॉप्टर्स की मदद से पूरे इलाके में खोजबीन की। इसके बाद कड़ी मेहनत के बाद समंदर में डूबे लड़के का शव मिल गया, जिसे नौसेना ने प्रशासन को सौंप दिया। लेकिन इस सब के बीच कितनी मशक्कत करनी पड़ी, कितनी कोशिश करनी पड़ी, तब जाकर नौसेना को ये शव ढूंढने में कामयाबी मिली। ये तस्वीरें हम आपको गोवा की दिखा रहे हैं। दरअसल एक शख्स, एक लड़का जो डूब गया था, उसको ढूंढने के लिए सर्च ऑपरेशन नौसेना की तरफ से चलाया गया था। चलिए गोवा की तस्वीर के बाद एक बार फिर से आपको राजस्थान, माफ कीजिए बिहार लिए चलते हैं, जहां पे अलग अलग तस्वीरें सामने आई किस तरीके से वहां पर बाढ़ और बारिश की वजह से हालात बने हुए हैं। चंद्रमोहन हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ गोपालगंज से लाइव जुड़ रहे हैं। चंद्रमोहन, जरा वहां की तस्वीरें दिखाई, क्योंकि अलग अलग जिलों की तस्वीर हम देख रहे थे। नदियों के उफान पर आने की वजह से कई गांव के गांव पानी में डूब चुके हैं। फिलहाल गोपालगंज में क्या हालात?
बिल्कुल देखिए, गोपालगंज के देवापुर इलाके में हम मौजूद हैं और आपकी नज़रें जहां तक जाएंगी चारों तरफ पानी ही पानी नज़र आ रहा है। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं गांव के लोग धीरे-धीरे गांव को खाली कर ऊंचे स्थानों पर जा रहे हैं और इस इलाके में आप जहां तक जाइएगा चारों तरफ आपको पानी ही पानी मिलेगा, क्योंकि में।
तो ये तस्वीरें हमारे सहयोगी दिखा रहे थे चंद्रमोहन गोपालगंज की। देखिए किस तरीके से एक शख्स आप देख रहे हैं। और ये सिर्फ हालात गोपालगंज के नहीं बल्कि बिहार के अलग अलग जिले, चाहे सीतामढ़ी की बात की जाए या फिर बाकी जिलों की, वहां पर भी बाढ़ की वजह से हालात इसी तरीके के बने हुए हैं, जहां गांव पूरी तरीके से बाढ़ में डूबे दिखाई दिए और लोगों को इंतजार है मदद का। और आइए अब बढ़ते आगे, भारत के कोरोना आंकड़ों पर अगर नजर डालें तो यहां कोरोना के कुल मामले बढ़कर तेरह लाख को क्रॉस कर चुके हैं। देश में अब तक कोरोना के कुल मामलों का जो आंकड़ा है तेरह लाख छत्तीस हजार से ज्यादा हो चुका है। वहीं इनमें साढ़े आठ लाख उनचास हजार से ज्यादा लोग ठीक भी हो चुके हैं, जबकि इकतीस हजार तीन सौ अट्ठावन लोगों की मौत हो चुकी है। फिलहाल भारत में कोरोना के चार लाख छियालीस हजार इकहत्तर एक्टिव केस हैं। देश के ज्यादातर राज्य कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं, लेकिन इनमें से कुछ राज्य ऐसे हैं जहां कोरोना की चपेट में आने वाले मरीजों की तादाद लगातार बढ़ रही है और वहां पर कोरोना के मरीज भी बहुत ज्यादा हैं। ये देखिए ग्राफिक्स के जरिए सबसे खराब हालात महाराष्ट्र में बने हुए हैं, जहां पर कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। वहां पर मरीजों की जो तादाद है वो तीन लाख सत्तावन हजार के पार जा पहुंची है। वहीं कोरोना मरीजों की संख्या के मामले में दूसरे नंबर पर तमिलनाडु बना हुआ है, जहां कोरोना के कुल मामलों की संख्या दो लाख के करीब जा पहुंची है। कोरोना से जूझ रहे राज्यों में दिल्ली नंबर तीन पर है, जहां पर कोरोना के मामले एक लाख अट्ठाईस हजार के पार जा पहुंचे हैं। कर्नाटक चौथे नंबर पर, जहां कोरोना के कुल मरीजों का आंकड़ा छियासी हजार के करीब पहुंच गया है। और पांचवें नंबर पर आंध्र प्रदेश है, जहां कोरोना मरीजों की संख्या अस्सी हजार से ज्यादा हो चुकी है। दुनिया भर में, ये सिर्फ देश का हाल नहीं बल्कि दुनिया भर में कोरोना महामारी लगातार कहर बरपा रही है और इस सब के बीच दुनिया भर में कोरोना मरीजों का जो आंकड़ा एक करोड़ को क्रॉस कर गया है। दुनिया में कोरोना के कुल मामलों की संख्या एक करोड़ सत्तावन लाख छत्तीस हजार से ज्यादा हो चुकी है, जिनमें नवासी लाख छियासी हजार से ज्यादा मरीज ठीक भी हो चुके हैं, जबकि अब तक कोरोना की वजह से छह लाख उनतालीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत भी हो चुकी है। वहीं दुनिया भर में फिलहाल कोरोना के इकसठ लाख दस हजार से ज्यादा एक्टिव केस हैं। कोरोना वायरस की कहर से पूरी दुनिया बेहाल है और दुनिया के एक सौ अट्ठासी देश इस वक्त कोरोना महामारी की चपेट में है। लेकिन कुछ देशों की अगर बात की जाए तो वहां पर हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। ऐसे देशों में पहले नंबर पर लगातार अमेरिका ही बना हुआ है, जहां कोरोना के मामले इकतालीस लाख से ज्यादा हो चुके हैं। वहीं ब्राजील दूसरे नंबर पर, जहां मरीजों की संख्या तेईस लाख के करीब जा पहुंची है। भारत इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना मरीजों की संख्या तेरह लाख के पार जा पहुंची है। और रूस चौथे नंबर पर, जहां पर मरीजों का आंकड़ा आठ लाख के करीब हो चुका है। वहीं दक्षिण अफ्रीका पांचवें नंबर पर है, जहां कोरोना के मरीजों की संख्या चार लाख से ज्यादा हो चुकी है। कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच भोपाल और कोलकाता समेत देश में कई जगहों पर फिर से लॉकडाउन लगा दिया गया है। भोपाल में आज से दस दिन का लॉकडाउन शुरू किया गया है। भोपाल में सिर्फ दवा और दूध की दुकानें ही खुलेंगी, बैंक खुलेंगे, लेकिन पब्लिक लेन देन नहीं होगा। जबकि कोलकाता की अगर बात की जाए तो शनिवार और रविवार के लिए यहां लॉकडाउन लगा दिया गया है।
भोपाल में 10 दिन का लॉकडाउन शुरू, कोरोना के लगातार जो मामले बढ़ रहे हैं, उसके बाद पुलिस का पहरा भी तमाम बाजारों में बढ़ा है। हालाँकि पुलिस के पहरे के साथ साथ जो तमाम दुकानें हैं, मेडिकल की दुकान पर छोड़ दी जाए अगर, तो इसके अलावा पूरी दुकानें भोपाल में आज पूरी तरह बंद हैं। ये मार्केट शिवाजी नगर मार्केट है। इस बाजार में सुबह के वक्त आठ बजे तक दूध की दुकानें खुली, उसके बाद दूध का बटने के बाद सारी दुकानों को बंद कर दिया गया। यहाँ तक कि किराना और सब्जी की दुकानें भी आज पहले दिन नहीं खोली गई हैं। प्रशासन ने कहा है कि आगे चल के सोचेंगे कि किराना या सब्जी का जो बांटने का काम है वो कैसे होगा, क्योंकि भोपाल में बीते हफ्ते में कई बार लगातार डेढ़ सौ से ज़्यादा मामले सामने आए। कल भी 146 मामले बीते 24 घंटे में सामने आए और अभी जो आंकड़ा है पाँच हज़ार तीन सौ छप्पन भोपाल में कोरोना के मामले हो चुके हैं। और चिंता की बात सबसे बड़ी ये है कि भोपाल का जो पॉजिटिविटी रेट है, पॉजिटिविटी रेट 10 परसेंट से ज़्यादा है, जो कि औसत से बहुत ज़्यादा है। तो फिलहाल पूरी सुविधा, पूरे इंतजाम यहाँ पर किए गए हैं। पूरा आपको जनता से समर्थन मिल रहा है।
बिल्कुल जनता से समर्थन मिल रहा है। लॉकडाउन का जनता भी चाहती है कि इस संक्रमण काल में वो भी सपोर्ट है, उनका भी पॉजिटिव सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि जनता के सहयोग के बिना कोई काम अच्छे से नहीं हो पाता है। तो प्रॉपर सपोर्ट चल रहा है, इसी कारण आप देख रहे हैं अभी मार्केट भी बंद है।
हफ्ते में दो बार लॉकडाउन की राज्य सरकार के फैसले का आज दूसरा दिन है जब लॉकडाउन इस हफ्ते में हो रहा है। कोलकाता की सड़कें आम दिनों के मुकाबले बिल्कुल खाली नजर आ रही हैं। कोलकाता पुलिस की टीम्स जगह-जगह पर नाका चेकिंग लगाकर जो भी लोग बाहर निकल रहे हैं उनसे जानने की कोशिश कर रही है कि क्यों बाहर निकले हैं। जो भी बिना कारण घूमते नजर आ रहे हैं उन पर पुलिस कार्रवाई कर रही है। इसी तरह से जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनकी दुकानें खुली हैं, वो उपलब्ध हैं। हालांकि बाज़ार भी पूरी तरह से बंद हैं। लॉकडाउन का पालन कोलकाता पुलिस सख्ती से करवा रही है।